परिस्थितियों को दोश देना कुछ लोग हमेशा परिस्थितियों को ही दोश देते हैं यह motivational story ऐसी है जिसको सुनकर आपकी आखे खुल सकती है इस कहानी को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं काफी समय पहले की बात है दोस्तों एक आदमी रेगिस्तान में पंस गया था दोर मन ही मन अपने आपको बोल रहा था कि यह कितनी अच्छी और सुन्दर जगह है अगर यहाँ पर पानी होता तो यहाँ पर कितने अच्छे अच्छे पेडोग रहे होते और यहाँ पर कितने लोग भूने आना चाहते होंगे मतलब ब्लेम कर रहा था कि यह होता तो वो होता और वो होता तो शायद ऐसा होता उपरवाला देख रहा था अब उस इंसान वो सोचा यहाँ पर पानी नहीं दिख रहा है उसको थोड़ी देर आगे जाने के बाद उसको एक फुआ दिखाई दिया जो कि पानी से लबालब भरा हुआ था काफी देर तक विचार विमर्श करता रहा खुद से फिर बाद उसको वहाँ पर एक रसी और बाल्टी दिखाई दी इसके बाद कहीं से एक परची उड़के आती है जिस परची में लिखा हुआ था कि तुमने कहा था कि यहाँ पर पानी का कोई स्त्रोत नहीं है अब तुम्हारे पास पानी का स्त्रोत भी है अगर तुम चाहते हो तो यहाँ पर पौधे लगा सकते हो उसके बाद वहाँ आदमी वहाँ से चला गया दोस्तो तो ये कहानी हमें क्या सिखाती है ये कहानी हमें ये सिखाती है कि अगर आप परिस्थितियों को गोश देना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप परिस्थितियों को गोश देते हो कि अगर यहाँ पर ऐसा हो और आपको World Sources मिल जाए तो क्या परिस्थिती को बदल सकते हो। इस कहानी में तो यही लगता है कि कुछ नोट सिर्फ परिस्थिती को जोच देना जानते हैं। अगर उनके पास उप्यूप्स जोच हो तो वह परिस्थिती को नहीं बदल सकते सिर्फ वह ग्लेम करना जानते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं बनना है दोप्तों। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि अगर आप चाहते हो कि परिस्थितिया बदले। और आपको अगर उसके लिए उप्यूप्स साधन मिल जाए तो आप अपना एक परसंत योगदान को देही सकते हैं।